तो बच्चों आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे Navodaya विद्यालय का जो एंट्रेंस एग्जाम 2020 का पेपर हुआ था उसका इकतीसवां प्रश्न, जो कि मैथमेटिक्स का पोर्शन शुरू होगा और ये 25 क्वेश्चंस होंगे ये मैथ के। तो यहाँ हम देख लेते हैं कि क्या-क्या चीजें, किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं और देखिएगा आपको भी आसान ही लगेंगे। तो कॉन्फिडेंस लेवल अपना हाई रखिए, बिल्कुल पक्का है कि आप क्वालिफाई करेंगे और आपका एडमिशन Navodaya विद्यालय में इस बार हो जाएगा। तो चलो देखते हैं पहला क्वेश्चन। देखो इक्कीसवां क्वेश्चन दिया गया है पेपर का कि निम्न में से कौन सा सत्य नहीं है, यानी कौन सा कथन सत्य नहीं है। ये बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है। यहां पर हमको चार विकल्प दिए गए हैं। अब इन चार विकल्प में देखो आठ बटे सात धन तीन बटे आठ बराबर तीन बटे आठ धन आठ बटे सात, नंबर सेम है, नंबर सेम है दोनों के। तो ये देखो आठ बटे सात यहां पर भी, आठ बटे सात यहां पर भी, तीन बटे आठ यहां पर भी है, तीन बटे आठ यहां पर भी है, और दोनों के बीच में प्लस भी है, सेम है, है ना। और ये कह रहा है इक्वल होगा, तो बिल्कुल भाई ये तो बिल्कुल सही है कि इक्वल होगा, है ना। क्या होता है कि जैसे अगर मान लो कि हमको फोर प्लस फाइव करना हो तो कितना आएगा, नाइन आएगा। अगर हम यही फाइव प्लस फोर करें तब भी तो नाइन ही आएगा। यानी अंकों के स्थान इधर उधर कर देने से उनका सम करने पर उनके आंसर में कोई डिफरेंस नहीं होगा। यानी ये कहलाता है योग का क्रम विनिमय, योग का क्रम विनिमय, ठीक है ना, क्रम विनिमय। तो इस नियम से क्या होता है कि नंबर्स इधर उधर भले हो जाएं लेकिन उनका सम करने पर आंसर जो होगा वो क्या होगा, सेम होगा, ठीक है। यानी ये कथन सत्य है। उसके बाद देखो आठ बटे सात गुणे तीन बटे आठ, फिर तीन बटे आठ गुणे आठ बटे सात, यहां पर देखो नंबर सेम है और दोनों के बीच में देखो गुणा भी लगा हुआ है। तो यहां पर क्या होता है कि अगर गुणा होगा, जैसे फिर से यही करके देख लेते हैं, चार गुणे पांच कितना होगा, बीस होगा। अगर यही पांच गुणे चार करो तो कितना होगा, तब भी तो बीस ही होगा ना, तब भी बीस ही होगा। तो यहां पर अगर ये दोनों सेम अंकों के स्थान इधर उधर कर देने पर भी उनका गुणा जो होता है वो सेम ही, समान ही होता है। तो इसका मतलब क्या है कि ये, ये कथन भी बिल्कुल सत्य है, है ना। और क्वेश्चन में पूछ रहा कौन सा कथन सत्य नहीं है, ठीक है, तो ये ध्यान दीजिएगा। तो यानी यह भी सही है, ये भी सही है। यही चीज जैसे योग का क्रम विनिमय था, ये गुणन का क्रम विनिमय हो जाएगा, गुणन का क्रम विनिमय, सही है। अब देखो अगला सी वाले पे आते हैं। यहां पर दिया गया आठ बटे सात भागे तीन बटे आठ, दिया है, और ये आठ बटे सात गुणे आठ बटे तीन, तो यहाँ पर देखो क्या ये सेम है, तो आठ बटे सात यहाँ पर भी है, आठ बटे सात यहाँ पर भी है। एक अंतर यहाँ पर आ रहा है कि ये भाग है और ये गुणा है। तो भाग के बाद जैसे हमको ये सॉल्व करना हो तो आठ बटे सात भागे तीन बटे आठ अगर हमें सॉल्व करना हो तो हम कैसे करेंगे, आठ बटे सात इसका गुणा करके इसका रेसिप्रोकल कर देंगे यानी व्युत्क्रम कर देंगे, तो ये हो जाएगा आठ बटे तीन, सही है। तो ये वाला पोर्शन और ये वाला पोर्शन दोनों सेम है, तो इसका मतलब ये कथन भी क्या है, सत्य है, ठीक है। अगले पे आते हैं, ये वाले में देखो तो आठ बटे सात माइनस तीन बटे आठ, ठीक है, बराबर तीन बटे आठ माइनस आठ बटे सात। माइनस करने पे क्या होगा कि अगर मान लो एक संख्या दी गई है पांच माइनस चार, तो इसका उत्तर क्या होगा, एक होगा। यहां देखो चार माइनस पांच ये करने पे कितना होगा, तो चार माइनस पांच करेंगे तो होगा नहीं, पांच में से चार करेंगे एक, बड़े के सामने माइनस है तो माइनस लगा देंगे। यानी अंकों का स्थान बदल देने पर और उनको घटाने पर उनके उत्तर जो है उनके आंसर समान नहीं होते हैं। तो यही सेम चीज यहां पर है, अंकों को इधर उधर कर दिया गया है और माइनस साइन है, तो इसका मतलब ये दोनों समान नहीं है, यानी इस हिसाब से हमारा विकल्प ए बिल्कुल सही है, सॉरी विकल्प डी बिल्कुल सही है। समझ में आ गया? तो ये डी वाला आंसर बिल्कुल सही है। ये जब हम प्रैक्टिस करेंगे ना तो हमको और आसानी से चीजें और डिटेल में समझ में आएंगी। तो चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, अगला क्वेश्चन दिया गया है कि एक अशून्य परिमेय संख्या एवं इसके व्युत्क्रम का गुणनफल होता है। अब यहां पर बात पहले आ जाती है कि अशून्य संख्या क्या होती है। अशून्य संख्या का मतलब कोई भी ऐसी संख्या कर लो जो शून्य ना हो, कोई भी ऐसी संख्या जो शून्य ना हो। मान लो कि वो संख्या जो है वो ए है, ठीक है, तो अगर वो संख्या ए है और इसका व्युत्क्रम, तो इसका व्युत्क्रम क्या हो जाएगा, एक बटे, व्युत्क्रम का मतलब उल्टा, तो जैसे पांच दिखा है तो पांच का व्युत्क्रम एक बटे पांच, ठीक है, दस दिया है तो दस का व्युत्क्रम एक बटे दस। ये कह रहा है इनके व्युत्क्रम का गुणनफल, यानी ये गुणा कर लो, ठीक है। अब गुणा करने पे क्या हो जाएगा, ये और ए और ये ए कैंसिल हो जाएगा, भाई भाग ही तो करना है, तो बचेगा क्या हमारा एक। इसका मतलब यहां पर जो हमारा आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, यानी विकल्प ए हमारा सही है। बाकी और विकल्प देखने की हमको जरूरत ही नहीं पड़ी। सही है, आसान है, समझ में आ गया होगा। चलो अगला देखते हैं। अगला प्रश्न क्या दिया गया, अगला प्रश्न दिया गया कि निम्न में से किस संख्या के वर्ग में इकाई के स्थान पर छह होगा। देखो क्वेश्चन, निम्न में से किस संख्या के वर्ग में इकाई के स्थान पर छह होगा। तो इकाई के वर्ग वाला अगर हम देखें तो किसमें किसमें छह आता है, देखो आठ का अगर हमको केवल इकाई लास्ट का अंक देखना है, अगर इसमें हम वर्ग करें, इसमें इन चारों संख्याओं का वर्ग करें, तो वर्ग करने पर जैसे मान लो कि पांच का वर्ग कितना है पच्चीस, तो इसकी इकाई का अंक कितना है पांच है, समझ में आ गया। अगर हम छह का वर्ग करें तो इस छह का वर्ग हो जाता है छत्तीस, यानी इसकी इकाई का अंक छह है। ऐसे ही सात का देख लो, सात का वर्ग करोगे तो ये हो जाएगा उनचास, यानी इकाई का अंक नौ है। ऐसे ही अगर हम अड़तीस का वर्ग करें, कहने का मतलब यह है कि अड़तीस का अगर हम वर्ग करें तो जो भी संख्या आएगी उसमें इकाई का अंक छह आना चाहिए। तो कौन सा विकल्प सही होगा? तो हमें इसके लिए ना पूरा मल्टीप्लाई नहीं करना, यहाँ पर हम क्या करेंगे केवल आखिरी वाले अंक का कर लेंगे। जैसे यहाँ इकाई का अंक आठ है तो इसका आठ गुणे आठ कर लो, तो आठ अठाई कितना हो गया चौसठ, यानी इसके इकाई का अंक चार होगा। यहाँ पर देखो चौबीस यानी केवल चार का करना है, तो चार गुणे चार तो चार चौक सोलह, यानी इकाई का अंक क्या होगा छह होगा। बत्तीस में देखो केवल दो, दो का करना है, तो दो गुणे दो बराबर कितना हो गया चार हो गया, सही है। पैंतालीस में केवल पांच का करना है, तो पांच गुणे पांच बराबर पच्चीस। ये मैं केवल समझाने के लिए बता रहा हूं, आंसर तो हमारा यही मिल गया कि इकाई का अंक छह किसका होगा चौबीस का, तो यानी हमारा विकल्प बी बिल्कुल सही है। समझ में आ गया। केवल क्या करना है कि केवल आखिरी के अंक का, केवल इकाई के अंक का वर्ग करना, और जो भी संख्या मिलेगी ना वही इस पूरे के वर्ग के इकाई का अंक होगा। जैसे आठ अठाई चौसठ है तो चार, यानी अगर अड़तीस का वर्ग करोगे पूरा तो इसकी इकाई का जो अंक होगा वो चार ही होगा। समझ में आ गया। तो इस हिसाब से हमारा विकल्प बी बिल्कुल सही है। ठीक है, चलो अगले प्रश्न पे आते हैं, चौंतीसवां प्रश्न देखते हैं। देखो चौंतीसवां प्रश्न क्या दिया है, अट्ठाईस और उनतीस के वर्ग के बीच कितनी प्राकृतिक संख्याएं स्थित हैं। अब यहां पर देखो क्या कह रहा है, अट्ठाईस और उनतीस के वर्ग के बीच। तो पहले हम क्या करेंगे कि हम अट्ठाईस का वर्ग कर लेते हैं। तो अट्ठाईस का अगर हम वर्ग करें तो अट्ठाईस का वर्ग का मतलब क्या हो जाएगा अट्ठाईस गुणे अट्ठाईस, तो इनका गुणा करोगे अट्ठाईस गुणे अट्ठाईस कितना हो जाएगा सात सौ चौरासी। फिर उनतीस का वर्ग कर लो, उनतीस का वर्ग यानी हो जाएगा उनतीस गुणे उनतीस कितना हो जाएगा आठ सौ इकतालीस। अब ये पूछा है इनके बीच कितनी प्राकृतिक संख्या है, बीच में यानी इन दोनों के बीच में, तो इन दोनों का क्या हम निकाल देंगे, डिफरेंस निकाल देंगे। तो आठ सौ इकतालीस माइनस सात सौ चौरासी, इन्हीं को घटा लो तो ग्यारह में से चार जाएगा कितना हो जाएगा सात। ठीक है, अब यहां पर देखो तेरह, तेरह में से आठ गया तो हो जाएगा पांच, और सात में सात गया जीरो, यानी सत्तावन। अब देखो यहां सत्तावन तो हमारे किसी विकल्प में है नहीं, यहां पर यह पूछ रहा है कि कितनी, मतलब इनके बीच कितनी प्राकृतिक संख्या होंगी इनके बीच में, तो इनके बीच में ये जो आ गया ये ये वाली संख्या और ये वाली संख्या, इनके बीच में कितनी संख्या होगी, ये नहीं कि यहां तक, ठीक है ना, इनके बीच में यानी एक संख्या हमको इसमें कम कर देना है। तो सत्तावन माइनस एक कितना हो जाएगा, छप्पन, यानी हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा, सी, यानी छप्पन हमारा सही आंसर होगा। सही है। उसके बाद देखो अगला, ठीक है ना, तो अगला देखते हैं पैंतीसवां प्रश्न। यहां पर देखो ये लगा है अंडर रूट, ठीक है, अंडर रूट में फिर लिखा है अंडर रूट दो सौ छप्पन प्लस इक्यासी का मान क्या होगा, अंडर रूट दो सौ छप्पन प्लस अंडर रूट इक्यासी, ठीक है, और उस पर भी अंडर रूट, तो हम क्या करेंगे पहले अंदर वाले को सॉल्व कर देते हैं, इसका हम स्क्वायर रूट निकाल लेंगे, इसका वर्गमूल, उसके बाद इसका वर्गमूल निकाल लेते हैं, दोनों को जोड़ देते हैं और उसके बाद फिर उसका वर्गमूल निकाल लेंगे, जो आएगा वो उसका आंसर हो जाएगा। जैसे अगर हमें दो सौ छप्पन का निकालना है तो हम कैसे गुणनखंड विधि से निकाल के देखते हैं, दो सौ छप्पन, तो दो सौ छप्पन का गुणनखंड करके देखो भाई, दो इक्के दो, दो दूनी चार, दो अठे सोलह, फिर दो से करोगे तो ये हो जाएगा दो छंग बारह, दो चौक आठ, फिर दो से करो दो तीन छह, दो दूनी चार, फिर दो से करोगे दो इक्के दो, एक बारह, दो छंग बारह, दो अठे सोलह, ये हो गया दो चौक आठ, फिर दो दूनी चार, फिर दो इक्के दो, यानी दो सौ छप्पन का अगर हमें निकालना हो तो वर्ग वर्गमूल जो होता है वो जोड़े में आता है, यानी ये दो, ये दो, ये दो और ये दो, यानी चार बार दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह। समझ में आ गया? यानी अंडर रूट दो सौ छप्पन का मान कितना हो जाएगा, अंडर रूट दो सौ छप्पन का मान हो गया सोलह। इक्यासी का ऐसे ही निकालना है तो इक्यासी का हो जाएगा, इक्यासी तीन से होगा तो हो जाएगा तीन दूनी छह, तीन सत्ते इक्कीस, फिर तीन नवा सत्ताईस, तीन त्रिक्का नौ और तीन इक्के तीन। सही है, यानी यहां पर भी ये जोड़ा ये जोड़ा तो तीन त्रिक्का नौ, यानी अंडर रूट इक्यासी का मान क्या हो जाएगा, नौ। समझ में आ गया? तो यहां पर कितना हो जाएगा, अंडर रूट दो सौ छप्पन का हो जाएगा सोलह और इक्यासी का हो गया नौ, तो सोलह और नौ जोड़ेंगे कितना हो जाएगा पच्चीस, यानी अंडर रूट पच्चीस, और पच्चीस किसका वर्ग है, पांच का, तो इसका मतलब इसका आंसर कितना हो जाएगा पांच। सही है, समझ में आ गया ना? तो इसका आंसर हो जाएगा पांच। अगला प्रश्न देखते हैं, अगले प्रश्न पे आओ। अगला प्रश्न दिया गया है कि निम्न में से किस संख्या के घनमूल की इकाई तीन होगी। अब देखो क्या कह रहा है कि घनमूल, घनमूल की इकाई हमें बताना है कि किसमें घनमूल की इकाई तीन होगी। अब यहां पर घनमूल की इकाई अगर हमें निकालनी है तो हम क्या कर देंगे कि इनके इकाई का अंक देखो, यहां पर इकाई का अंक हमको तीन चाहिए, ठीक है। यहां पर इकाई का अंक अगर तीन होगा तो तीन गुणे तीन गुणे तीन, केवल इकाई के अंक जैसे हम लोगों ने वर्गमूल में किया था ना, बिल्कुल उसी तरह से ही करना है। तो यहां पर देखो तीन गुणे तीन गुणे तीन, क्या कह रहा है कि घनमूल में इकाई अगर तीन होगी, निम्नलिखित में से किस संख्या के घनमूल, अगर इस सब का घनमूल निकालो तो किसमें इकाई का अंक तीन होगा, तो तीन घनमूल का मतलब तीन, तीन बार गुणा होता है, तो तीन, जैसे मान लो कि घनमूल लिखा ए क्यूब लिखा है तो इसका मतलब होता है A into A into A, समझ में आ गया? बिल्कुल इसी तरह से यहाँ तो ती, तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस, अब ये सत्ताईस जिसके इकाई का अंक सात होगा वही आंसर सही होगा। तो देखो किसका इकाई का अंक यही है पहला, तो यानी ए विकल्प हमारा बिल्कुल सही है। समझ में आ गया? चलो अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या दिया गया? अगला प्रश्न दिया गया कि जीरो दशमलव जीरो चार गुणे जीरो दशमलव जीरो चार गुणे जीरो दशमलव जीरो चार का गुणा क्या होगा। तो सबसे पहली चीज तो हम यहां देख लेते हैं कि चार चौक सोलह चौको चौसठ हो जाता है, ये सही है। अब देखो कितने नंबर पे डेसिमल है, डेसिमल चेक कर लो, दो दो चार दो छह, यानी छह नंबर पे हमको छह नंबर के पहले डेसिमल लगाना होगा। ठीक है, गुणे में क्या होता है कि जितना जितने सारे जितने नंबर होते हैं ना उनके पहले के डेसिमल गिन लेते हैं। जैसे यहाँ पर दो के पहले, यहाँ पर दो के पहले, यहाँ के दो के पहले, तो कितने हो गए छह नंबर के पहले। तो चौसठ है तो दो तो ये हो गए, हमको छह के पहले लगाना है तो अब ये चार हो गए और ये छह हो गया, यानी यहाँ ये डेसिमल ये लग जाएगा। तो क्या हो जाएगा जीरो दशमलव जीरो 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 चौसठ, यानी हमारा डी विकल्प बिल्कुल सही है। समझ में आ गया? तो पेपर का लेवल बिल्कुल ऐसे ही होता है, बहुत ही आसान होता है और देखने से आपको पता लग जाएगा। जब तुम पूरा पेपर सॉल्व कर लेंगे तो आपको ये पता लग जाएगा कि पेपर का लेवल कैसा होता है और उसका पैटर्न कैसा होता है, किस टॉपिक से कितने तरह के क्वेश्चन आते हैं। तो इतने अभी तक तो ये पेपर आपके लिए बिल्कुल आसान ही रहा होगा। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न देखते हैं कि अड़तीसवां, वह न्यूनतम संख्या जिससे इक्यासी को भाग देने पर एक पूर्ण धन घन प्राप्त होता है। ठीक है, क्या कह रहा है? वह न्यूनतम संख्या जिससे इक्यासी को भाग देने पर एक पूर्ण घन प्राप्त होता है। तो यहां पर देखो इक्यासी, इक्यासी क्या, इक्यासी का अगर हम गुणनखंड करें तो इक्यासी का भी मैंने पहले ही करके दिखाया था। इक्यासी का अगर करोगे तो कितने किससे होगा, तीन से, तीन दूनी छह, तीन सत्ते इक्कीस, फिर तीन से करोगे तीन नौ सत्ताईस, फिर तीन से करोगे तीन त्रिक के नौ, और ये हो गया तीन इक्के तीन। यानी अगर हम इक्यासी का अभाज्य गुणनखंड करते हैं तो ये हो जाता है तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन। अब यहां देखो हमें क्या बनाना है, घन बनाना है। तो घन बनाने के लिए क्या होता है कि हमको तीन का जोड़ा चाहिए, है ना, यानी हमको तीन के सेट चाहिए, तो ये तीन का सेट हो गया। तो हमें कम क्या करना है, एक तीन कम करना है। तो इस हिसाब से हमारा कौन सा आंसर सही हो जाएगा, यानी हमारा बी वाला आंसर सही हो जाएगा। इसी से भाग कर दो, इक्यासी को अगर हम तीन से भाग कर दें, करके दिखाते हैं, इक्यासी को अगर हम तीन से भाग कर दें तो कितना हो जाएगा, तीन दूनी छह, दो बचा तीन सत्ते इक्कीस, ये हो गया। अब सत्ताईस देखो, सत्ताईस किसका घन है, तीन का ना, तीन का घन ही तो है सत्ताईस, तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस, ठीक है ना, समझ में आ गया ये। तो यहां पर कह रहा था वह न्यूनतम संख्या मतलब सबसे छोटी संख्या बतानी है जिससे इक्यासी को भाग दो, तो इक्यासी को भाग देने पे क्या हो जाए, इक्यासी को अगर हम तीन से भाग करें तो हमको सत्ताईस मिल जाता है, और सत्ताईस कैसी संख्या है, पूर्ण घन संख्या है, तो इसका मतलब इक्यासी को किससे भाग करना होगा, तीन से भाग करना होगा, सही है ना। चलो अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न क्या दिया गया, अगला प्रश्न है एक दो तीन और कितनी बार जीरो है, एक दो तीन चार पांच, इसका मानक रूप बताना है। तो मानक रूप बताने के लिए क्या होता है कि इसमें हमें दस की घात में संख्या लिखनी है। किसमें लिखना है? दस की घात में संख्या लिखनी है, यानी हमको जीरो हटा देने हैं, जीरो हटा देने। सबसे पहला काम तो हम क्या करना है, हमको जीरो हटा देना है। तो यहाँ पर एक सौ तेईस लिख लो, गुणे कर लो और दस लिख लो। अब देखो कितने जीरो हैं, एक दो तीन चार पांच, पांच जीरो है, तो चाहे एक सौ तेईस गुणे दस की घात पांच ये लिख सकते हैं, लेकिन अच्छा नहीं लगा। डेसिमल इधर उधर लेके चलते हैं, तो अगर हम इधर लेके आएंगे तो यहाँ पर घात एक एक बढ़ती जाएगी। यहाँ अगर डेसिमल लगाया तो यहाँ छह हो जाएगा, यहाँ डेसिमल लगाया तो यहाँ सात हो जाएगा। ये बात आ रही समझ में? तो यहाँ पर अगर हमें लगाना है तो यहाँ पर अगर हमें यहाँ पर डेसिमल लगाना हो, देखो क्या कौन कौन सी हमारी संख्याएं दी गई हैं, एक दशमलव दो तीन दिया गया है, तो अगर हम यहाँ डेसिमल लगाएं तो एक दो तीन चार पांच छह सात, यानी तब भी हमारा दस की घात सात ही बनेगा। यहाँ पर क्या दिया गया है, आठ, तो यानी गलत हो गया। फिर बारह दशमलव तीन गुणे दस की घात, जब भैया जब एक दशमलव दो तीन पे दस की घात सात हो रही है तो बारह दशमलव तीन पे दस की घात आठ हो ही नहीं सकती। अगला देखो सी पे एक दशमलव दो तीन गुणे दस की घात सात, यानी ये वाला विकल्प हमारा बिल्कुल सही है, यानी सी हमारा बिल्कुल सही आंसर है, सही है। ऐसे ही कोई भी क्वेश्चन इस तरह से आता है ना, तो यहाँ पर जितने डेसिमल खिसकाओगे उतना दस के ऊपर पावर लगा दोगे। देखो हमने कितना खिसकाया, एक दो तीन चार पांच छह सात, तो सात नंबर के पहले डेसिमल लगा तो हमने दस की घात कितनी लिख दी, सात लिख दी, सही है ना। तो इसलिए हमारा विकल्प एक सी एक दशमलव दो तीन गुणे दस की घात सात बिल्कुल सही होगा। चल अगले प्रश्न पे आ जाते हैं। अगला प्रश्न क्या दिया गया है, सातवां प्रश्न देखो, सेवंथ को चालीसवां प्रश्न क्या दिया गया है, जेड गुणे जेड स्क्वायर की पावर माइनस फोर, तो इसकी वैल्यू क्या होगी। तो भाई एक चीज तो ये समझ में आता है, जेड इंटू तो जेड की पावर, पावर से पावर घट गुणा हो जाती है, तो ये कितना हो जाएगा, चार दूनी आठ, ये समझ में आ गया, चार दूनी आठ। आए एक ये प्रॉपर्टी समझ लो कि अगर मान लो कि बेस सेम हो, बेस सेम हो और पावर्स उनकी अलग अलग हो, तो मल्टीप्लाई होने पर उनकी पावर्स जुड़ जाती हैं, ठीक है ना। अगर बेस सेम हो और पावर्स अलग अलग हो तो उनका जो डिवाइडेशन होता है, उनको भाग करने पर क्या होता है, उनकी घातें घट जाती हैं। ये सारी चीजें मैं आपको आगे बताऊंगा सारी चीजें, ठीक है ना। उसी तरह से अगर किसी की पावर कोई संख्या है उसकी पावर जीरो हो तो उसकी वैल्यू हमेशा क्या होती है, वन होती है, ठीक, तो बिल्कुल इसी तरह से अगर मान लो पावर पे पावर लगा हो, यानी x के a की पावर x की पावर y, तो ये पावर क्या होती है, गुणा हो जाती है, तो a की पावर x इंटू वाई हो जाता है। समझ में आ गया। तो ये सारे आइडेंटिटीज मैं आपको आगे बताऊंगा। तो यहां पर अगर हम इस रूल को देखें तो यहां पर बेस तो सेम है, जब कुछ भी पावर नहीं होती है तो वहां पे पावर वन होता है, क्योंकि जीरो तो हो ही नहीं सकता। अगर किसी की पावर जीरो हो गई तो उसका आंसर वन हो जाएगा, तो ये तो नहीं हो सकता। तो यहां पर देखो जेड की पावर कितनी है, जेड की पावर जब कुछ नहीं है तो वहां पर वन होगा, बेस सेम है तो इनकी पावर्स क्या हो जाएंगी, प्लस हो जाएंगी। तो प्लस करके देखो भाई, जेड की पावर वन प्लस माइनस एट हो जाएगा। ये समझ में आया, जेड प्लस जेड की पावर वन प्लस माइनस एट, तो ये हो जाएगा जेड की पावर वन और प्लस माइनस का हो गया माइनस एट, सही है। तो ये हो जाएगा जेड की पावर कितना हो जाएगा ये minus seven, eight minus one seven, बड़े का गया माइनस, लिए माइनस लग गया, तो यानी जेड की पावर माइनस सेवन, इसलिए हमारा ये विकल्प ए बिल्कुल सही है, जेड की पावर माइनस सेवन बिल्कुल सही है। ठीक है, इसके आगे के क्वेश्चन हम लोग अगले वीडियो में सॉल्व करेंगे, तो अगली क्लास में जरूर आइएगा और लास्ट तक बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। चलिए फिर, आ, लेकिन अभी तक आपने काम नहीं किया, वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आप पहली बार क्लास ले रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें ताकि हमारे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फिर मिलेंगे अगली क्लास में। जय हिंद, वंदे मातरम।